अफिलेट मार्केटिंग करते हो चाहिए आप किसी भी कमपनी में हो तो ये गलतिया कभी मत करना वरना पैसे नहीं कमा पाऊगे हलो एवर्वर्वान स्वागत आप सभी का हेल्पिंग ब्रदस की तरफ से तो छेले वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे टॉप तीन गलतिया बताऊंगा जो कि हर एक बिगिनर अफिलेट मार्केटर करता है जिसकी वज़े से उसके अर्निक नहीं हो पाती अगर आपनी वह गलतिया सुधार ली तो गैरेंटी दे रहा हो कि आपको पैसे कमाने से कोई रोकन ह पैसे कमाने की इतनी जल्दी होती है कि ना ही वो ट्रेनिंग करता है और ना ही वो बिजनस को अच्छे से समझता है जैसे उसने स्टार्ट किया वेसे वो मेक मनी ऑनलाइन के स्टेटर्स और स्टोरी लगाना शुरू कर देता है और जब उसको रिजल्ट नहीं मिलते तो फि आपको नहीं करने है सबसे पहले को कमपलीट करना है उसके बाद बिजनस को अच्छे से समझना है देन प्रोपाइल ऑист-पैसर उसके बाद आपको काम शुरू कर देना है licensed यहीं था इसा रिजन है जिसकी वज़े से beginner आगे नहीं बढ़ पाता ना ही उसको leads आती है और ना ही उसकी branding हो पाती है अगर आप किसी भी affiliate marketing करने वाले को देखोगे जो कि regular earning करता है तो उसकी profile पर आप जाओगे तो आपको दिखेगा कि वो person हर दिन एक real compulsory डालता है और यही एक reason है कि जिसकी वज़े से कुछ daily पैसे कमा पाता है और आप नहीं तो अगर आप यह सेम गलती कर रहे हो तो इसे अभी रोक लो और रेल्स बनाना शुरू कर दो तीसरी गलती बताने से पहले मैं आपको यह बताना चाहता हो कि अगर आपका sponsor आपको help नहीं करता और आपको पता नहीं है कि affiliate marketing से step by step पैसे कैसे कमाने है तो सामने दिये WhatsApp नंबर में message करो हम आपकी help जरू करेंगे तीसरी गलती है not maintaining consistency अगर आप कोई भी गलती नहीं कर रहे हो सारी चीज़ एकदम perfectly follow कर रहे हो और बस एक चीज जो आपको अपने result से दूर रख सकती है और वो है consistency यही एक स सबसे जबरदस चीज है जिसको follow करके आप अपने मन चाही results को generate कर सकते हो जो भी आप काम कर रहे हो उसमें आपको consistent रहना ही पड़ेगा तभी आपको आगे जके बढ़िया results मिलने वाले हैं अगर आप रिल्स बना रहे हो तो आपको हर दिन regularly रिल्स upload करते रहना है तभी और आप हर दिन पैसा कमा पाओगे तो यह थी तीन सबसे common गलतिया जो कि एक हर एक beginner affiliate marketer करता है जिसकी वज़े से उसको results नहीं मिलते और वो पैसा नहीं कमा पाते तो अगर आप इन गलतियों को सुधार होगे या फिर इन गलतियों को नहीं करोगे तो आप एक successful affiliate marketer बन जा bye-bye